इस जनहित याजका में तर्क दिया गया कि आधार में डेटा की सिक्योरिटी की आलेटी है और इंडिया मुस्लिम परसनल लोबॉर्ड ने आज एक हस्तचिप आवेदन दैर किया जिसमें जनहित याजका का विरोध करते हुए बहु बिवा, निकाह, हलाला, निकाह, मुताह, निकाह, मिसर और सरिया कोट पर पतिबंद लगाने की मांग की गई थी कॉंग्रिस की माहस्तर चेव प्रियांका गांधी ने विरुजगारी खोले कर ट्विच करके सरकार पर निशाना सादा है, उन्होंने लिखा कि नौक्रियां देने के तमाम बड़े वादों की हकीकत यही है, देश के साथ बड़े चित्रों में करीब साड़े तीन करोन लोग बिजपे सांसर सक्षी माराज ने कॉंग्रस पंडिशाना सादा है, साक्षी माराज ने कहा कि जब कश्मीर के हिंडों को भगाया जा रहा था तब कॉंग्रस ही कहा थे, उन्होंने कहा कि आज हर राजशनेतिक दल अपने बारे में सोच रहा है, जबकि बिजपी ही सिर्फ प्रदर्शन के दौरान उनकी जान गई है उनके परिवार को फी उचित मदद मौचाने की बात कही गई है ब्राजिल के राजपती जायस मेसिस बोल सनारो आज ताज महल का दीदार करेंगे ब्राजिल के राजपती मुख्यादीती के तौर पर गंता प्रितिवस पर भारता है जब PCM दिनेश शर्मा उनका स्वागत करेंगे करीब एक घंटा वो यहां रहेंगे और इस दौरान ताज महल आप जचकों के लिए बंद रहेगा पुर्बकेंट्री मंत्री यश्वन सिन्हा ने लखनव में प्रेस कॉंफरेंस कर बीजेपी पनिशाना साधा है यश्वन सिन्हा ने कहा नागरित्ता संसोधन कानून को लागू करने के लिए ग्रह मंत्री अमिश्वा की भाषा अलोक तांत्रिक है वो ऐसा नहीं बोल सकते चाहे जतना विरोधों CAA वापस नहीं करेंगे उतरप्रदेश सरकार भारत की जीवन दाइनी मानी जाने वाली गंगा नभी को निर्मल और स्वक्ष बनाने को लेकर बड़े जागरुपता अभ्यान शुरूर कर चुके है CM योगी आदितनार्थ ने आज बिशनौर से मुहिम का आगास किया CM योगी आदितनार्थ में हरी जंडे दिखा कर पांच दिवस्य गंगा यात्रा का शुभारम किया है गंगा यात्रा में आज केंजरे मंतरी सहित युपी के 27 मंतरी शामिल होगे नवामी गंगी योजना के तहट महत्वकान श्री गंगा यात्रा बल्या से शुरू हुई युपी की राजपाल, आनंटि बेंट पतेल, गुपालपुर गंगा घाट पहुँची और गंगा पूजन किया सियम योगी लखनव में आज शाम साड़े छे बजे उर्जा विभाग के अधिकारियों के साथ समिक्षा बैठक करेंगे बैठक में उर्जा मंतरी, प्रमुक्सचिव उर्जा, अपर मुक्सचिव वित और आर्थिक सलाकार के वी राज़ों भी मौजूद रहेंगे गुरकपुर में सियम योगी ने जंता दरबार लगाया, इस दोरान उन्होंने लोगों की परियाद भी सुनी और अधिकारियों को तुरंट समस्या का समधान का आदेश दिया है सियम योगी आदितनात की गंगा यात्रा के मदनजर संबल में गंगा यात्रा की तैयारी शुरू हो चुकी है गंडौर में सभास थल को रात में भी तैयार किया जा रहा है, गंगा यात्रा संबल में 29 जनवरी को पहुँशेगी सियम प्रिवेंद सिंग रावत ने उत्राखंड में स्वक्षता सन्वेक्षन को लेकर जनटा से अपील की है सियम प्रिवेंद ने साफ का है कि प्रदेश की जनता और खास तोर पर देरादुन की जनता को इस अभ्यान में सक्रे भागिदारी निभानी चाहिए उनके नुसार शेहर साफ होने के साथ साथ लोगों को अपने आसपास सफाई को लेकर सचत रहना होगा गरदुन में चल रहे हैं ट्राफिक प्लान से ना केवल जनता बलकिगा वेफारियों को भी परिशानिया हो रही है ऐसे में कॉंग्रस ने भी पुलिस की ट्राफिक प्लान के खिलाफ आवाज बुलन कर ली है कॉंग्रस महानगर अगरश लाल चंदर शर्मा ने साफ कहा कि पुलिस ने जो ट्राफिक प्लान प्रवुक्ष चौराहूं पर लागू किया है वो गळलक है उसे जड़ता को भी परिशानी आ रही है उटके अदुसार कॉंग्रस इसकी खिलाफित करती है अलिगर्ण मुसलिम यूनिवर्स्टी में चात्रों ने परिक्षाओं का बहिस्कार किया है चात्र फैकल्टी पर ताला लगाकर धने पर बैठ गय है यमियू में आज इंजिनरिंग और यूनानी मेजिकल की परिक्षाओं की चात्र वीसी और रजिस्टार के इस्तिफे की मांग पर अड़े हुए है यूपी में बार खुले रहने के समय में बदला होने वाला है बार खुलने का समय अब एक घंटे और आके बढ़ा दिया गया है अब रात बारा दो बच्चे तक बार खुले रहेंगे बार की नई समय सीमा एक एपरिल से प्रभावी होगी नगणिगम के दायरे में आने वाले बियर लिकर बार पर ये समय सीमा प्रभावी होगी बड़े समय के लिए अत्रिक फीज दे कर आपकारी विभाग से परमिशन ली जाएगी गचनवाटा के रोही गाव में जेवर यरपोट के जमीन अदिकरहन को लेकर किसानों और जिरा प्रशासन में ठकराओं के हालात बन गए है जमीन पर कपचा लेने पहुंचे प्रशासन और पुलिस टीम पर किसानों ने पत्राव किया किसानों ने जमीन पर कपचा देने से इंकार करते वे प्रशासन की गाड़ियों में तोड़ फोड़ भी की है पत्राओं में कई लोगों के घाल होने की खबर भी साबने आ रही है सीतापुर में जहरीली शराब से एक्यूवक की मौत का मामला सामने आया है मामला इमलिया सुल्तारपुर थानाचेत्र का है जहां जहरीली शराब पीने से एक्यूवक की मौत हो गई वहीं एक्यूवक की हालत गंबीर बनी हुई है परिजनों ने उसकी हालत गंबीर देखते हुए उसे जला अस्पताल में भरती कराया है सुप्रिम कोट के रोक लगाने के वावजूद मांगलिक समारों में हर्श फाइरिंग की घटनाय रुपने का नाम नहीं ले रही ताजमामला सीतापुर के खैरबाद इलाके का है जहां तिलक समारों की खुश्या मातम में तब्दिल हो गई यहां तिलक समारों के दोरान डीजी पर तमंचे पर डिस्को गाना बचते ही एक यूवक ने लाइसेंसी पिस्टॉल से ताबर तोट फाइरिंग शुरू कर दी इस फाइरिंग के दोरान एक यूवक की मौथ हो गई रांपूर के गाउ में खुए से दो यूवको के शव मिलने से संसरी पैल गई है पर इचनों ने हट्या कर शव कुए में चालने के आश्रक का जटाई है जानकारी के मताबिक दोनों यूवक दो दिनों से लापता थे सूच्वा मिलने पर पहुंची पुलिस ने शव को पोश्मार्चन के लिए भीज दिया है विद्णवन के खुचैल में एक दमपती को विगोशी के हालात में पाया गया जसकी बाद हुचैल में हड़कम बच गया मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों को अस्पताल में भटी करवाया है महिला को में तो गोसित कर दिया गया है बताया जा रहा है कि दोनों ने जहर खाकर आत्महत्या का प्रयास किया था मत्रौक के एक खुचैल की कमरे में विगोशी की हालात में दमपती मिले से हड़कम मजगया पुलिस ने दोनों को गंबीर हालात में अस्पताल में भर्ती कराया है इस दोरान महिला की इलाज के दोरान मौत हो गई जब की पुरुष की हालात नाजुक बताई जा रही है कानपुर ताना छेत्र में मामुली विवात को लेकर गाउं वालों ने जम कर पत्राव किया है पत्राव किसी और पर नहीं बलकि एक गरी परिवार पर किया गया जिसमें महिला और बच्चे भी शामल थे दबंगों ने गरी परिवार पर इटो और पत्थर से जम कर पत्थराओ किया कोट में शादी करने के बाद कई महीनों तक भागे भागे फिर रहे प्रेमी युगल की कानपूर पुलिस ने शादी करवा दी है पुलिस ने दोनों के परिजनों को बुला कर समझाया और रजामंदी के बाद मंदिर में शादी करा दी नवदंपती को पुलिस के साथ परिजनों ने भी आशरवाद दिया लखिमपूर खीरी के नौरंगाबाद महले में घरेली विवाद के चलते एक शक्स ने कुलहाडी से वार कर अपनी पत्नी और भाई की हत्या कर दी आरोपी ने अपनी मापर भी जानलेवा हमला करके घाल कर दिया हत्या से अलाके में अपरात अफ्री का महल बच गया है अल्दवानी में जिला प्रशासन ने अतिक्रमन करने वालों पर कारवाई करनी शुरू कर दी है जीम के निदेश पर अब शहर में सड़क किनारे कच्चे और पक्के अतिक्रमन को पूरी तरह से हटाया जाएगा जिसकी शुरुवात काटकुदाम से की गई लखिमपूर थाना चेत्र में एक युवक ने अपनी पत्नी और भाई को कुलहाडी से काट कर मौत की घाट उतार दिया युवक ने अपनी मा को भी कुलहाडी मार कर खायल कर दिया घायल अवस्था में मा को जला अस्पताल में भट्टी कराया गया है पुलिस ने मौके पर पहुँच कर आरोपी को गरफतार कर लिया है रामपूर में पुलिस और बदमाशों के बीच मुटबेड में दो बदमाश गोली लगनी से घायल हो गए वही पुलिस ने इस मुटबेड में तीम बदमाशों को गरफतार कर लिया है दरसल इन बनमाशों पर आठ दिन पहले जंगल में नबालिक से दुशकर्म करने की खोशिश और नबालिक की हत्या करने के आरोप है अमीरपूर में दबंग ने घर में गुशकर युवती के साथ छेड़ चाड़ की और जब युवती ने उसका विरोध किया तो दबंग ने युवती के हाथ पैर बान कर पासी के पंदे पर लटका दिया इस दोरान पीडिता का भाई मौके पर पहुँच गया तो आरोपी उसे तमंचा दिखा कर मौके से फ़राख हो गया वही आनन पानन में युवती को इलाज के लिए अस्वास केंदर में भड़ती कराया गया जहां उसकी हालात को देखते वे उसे उरई रफर कर दिया गया है प्रागराज की रोशनबाग इलाके में नागरिक्ता संसोधन कानून के विरोध में चल रहे प्रदर्शन स्थल पर एक युवती ने खुद के साथ छेड़ खानी और मारपीट का गंभीर आरोप लगाया है युवती की तहरीर पर खुलदा बाद ठाने में दो नामजद सहीत पाश लोगों पर फाई आर भी दर्श हो गई है युवती ने आरोप लगाया है कि व्रदर्शन स्थल पर कुछ महिला सहीयोगियों ने उसके साथ मारपीट की और पुलिस सहीयोगियों ने उसके साथ बचसलू की और छिड़खानी लिखी है रचनवाजा में कारो ट्रक की भिड़ंत पे 51 वर्ष्य दरोगा सौदान सिंग की मौथ हो गई है कार में दरोगा सौदान सिंग के अलावत दो और लोग बैठे थे जिनकी हालात गंभीर बताई सारी है दादरी थाना इलाके के बाइपास पर ये दर्दनाग हाथसा हुआ है यूपी में एक बार फिर किसानों ने गायों को सरकारी स्कूल में बंद कर दिया है आगरा में गाये आए दिन किसानों के खेतों में जाकर फस्लों को नुकसान करते हैं आब आरा गायों के तुबारा किये जा रहे हैं नुकसान से परिशाद आकर किसानों ने गायों को पुर्व मात्मिक विद्याले में बंद कर दिया जब बावग बनबसा इंटो नेपाल सीमा पर लाखों की करंसी बरामत की गई है एसेसबी ने चार लोगों से 47 लाख की करंसी के अलावा 7000 की नेपाली करंसी भी बरामत की है चार लोग नेपाल से बुरादाबाज जा रहे थे इनमें तीन युवक और एक महिला शामल थी एसेसबी बनबसा पकड़े गए लोगों से पुश्टाच कर रही है जालोन में गंतंत्र दिवस के मौके पर आज़ित छात्राओं को सिक्षा की मुखिधारा से जोडने वाले कारिकरम वे डियम और विधाय की मौझूदकी में जम कर हंगामा किया गया ग्रामीडों ने कॉलिज के प्रिंसपल पर शराप पीकर मंच पर बैठने का आरोप लगाया है जिसके बाद ग्रामीडों ने प्रिंसपल के मंच पर बैठने का विरोध करना शुरू कर दिया जौनपुर की इशापुर मोहले में बेरसनल गोदाम में अचानक आग लिगने से अफ्रा तफ्री मज़ गई कुछे पलों में गोदाम में रखा लाखो खमाल चल कर राखो गया सुचना मिलते ही फायर ब्रिकेट की कई गाड़ियां मौके पर पहुँच गई है श्रीनगर में ओलवेदर रोज में अनियोजित तरीकों से कार किया जा रहा है जो अब लोगों पर भारी पढ़ने वाला है श्रीनगर सडक चौणी करने की वज़े से आधा दर्शन मकानों को खत्रा पैदा हो रहा है दरसल जन पहाडियों के कटार इन अलाकों में किया जा रहा है वहां के आसपास बने मकानों की नीज तिल रही है डरादुन के RTO में लगा वालों की पाईलों का पहाड़ खत्म करने के लिए विभाग ने इन पाईलों के कम्प्यूटी करन का कवात शुरू कर दिया मौजुदा समय में आटियों दफ्तर ने पुराने वाहनों की करीब 10 लाग पाइले जमा की है और इनने कम्पूटराइज करने के लिए विभाग ने 5 करोड रुपए मंचूर कर लिये है देश के पहले वेटलाइन करजरलेशन रिजर्व आसंने कई प्रशाथियों की विदेशी परिंदे का आना जारी है विकास नगर में विभिन प्रशाथियों के रंग और पक्षी स्थानी लोगों के अलावा प्रज़कों के लिए भी आक्रशन का केंग्र बने हुए है छे महिने के प्रवास पर आने वाले इन महमान परिंदों की वन विभाग पक्षी विशिशग्यों की देख रेक में गड़ना करता है इस साल की गड़ना में साइबेरियन वर्ड्स की संक्या 4,486 आ की गई है और करीब 50 प्रजातियों के विदेशी पक्षियों ने यहां डेरा डाला हुआ है गेरदुन के 18 साल के बुज़ूर्ड प्लास्टिक सर्जरिन डॉक्टर योकी एरन को गंतंतर दिवस पर पद्मिश्री संबान से नवाजा गया है उनके संबान से उत्राखंट का भी मान बड़ा है डॉक्टर योकी एरन 14 साल से मानवता की सेवा करने में जुटे हुए है वो अब तक 5000 से ज़ादा निश्वल को प्लास्टिक सर्जरी कर चुके है रोधुप्रया के जिलादिकारी मंगलेस गिंडियाल को राश्ट्य पुरुसकार से सम्मानित किया जा रहा है ये गवर्डन्स के छेटर में साथ परवरी को मुबई में किंड सरकार डियम रोधुप्रया को राश्ट्य पुरुसकार से सम्मानित करेंगे देरादुन में मुख्यमंत्रे टिवेंस सिंग रावत के हाथों, मुख्यमंत्रे अधिप्रिस्टा और शुशासन पुरुस्कार से सम्मानित हो चुके है चमॉली के रहने वाले कल्यान सिंग रावत को पदमश्री से नवाजा गया वो मैती आंदोलन के जरिये लोगों को पर्यावरिन संरक्षन की अनूची पहल कर चुके है साथी उन्होंने चिपको आंदोलन के जरिये पेडो और जंगलों की उप्योगिता का एहसास भी दिलाया था इसी के साथ इंटर कॉलेज में जियू बिग्यान प्रवक्ता के पद पर रहते वे कल्यान सिंग ने स्कूली बच्चों की मैती आंदोलन के लिए प्रयावरित भी किया था पर धीरे धीरे समूचे गाओ के लोगों को प्रयावरित करने का कारब भी किया है पहाडों में संसाधनों की चाहे लाग कमी हो लेकिन किसी में इक्षाष श्रक्ती हो तो कोल भी कारे नामुम्किन नहीं होता कुछ ऐसा ही कर दिखाया है मसूरी की करिश्मा राला ने महरास्ट के मुम्बई में करिश्मा ने नौ लोगों की टीम के साथ मिलकर 280 फीट उची खड़ी चटान पर चड़कर मसूरी और उत्राखट का नाम रौशित किया है चीन में फैला कोरोना वाइरस अब धीरे धीरे दोनिया के कई दूसरे देशों में पैर पसार ना शुरू कर रहा है थाइलेंड निपाल, अमेरिका, फ्रांस के बाद अब भारत में भी इस बिमारी के संदिक्त मरीज मिलने की खबर साबने आई है मुंबई और जैपूर के बाद अब बिहार के छपरा से कोरोना वाइरस के संदिक्त का पता चला है ब्रिजिन की क्वीन अलिजबेट ने अपने बड़े पोते प्रेंस विलियम को एक नए शाही किताब से नवाजा है अभिहाली में दंपति प्रिंस हैरी को मेगन माकल ने शाही परिवार में पद छोड़ने का अलान रखी किया था ये रिंज्या को वेशने की तैयारी शुरू हो गई है मोदी सरकार ने सुमवार को प्रारंबिक जानकारी वाला मेमोर्डम जारी कर दिया है सरकार के इस प्रस्ताफ के खिलाब 267 सुप्रिमन्यम स्वामी खड़े हो गए है 277 सथ सुप्रिमन्यम स्वामी ने ट्विच करके जरिये फैसले का विरोध करते हुए कहा कि ये सौधा पूरी तरह से देश विरोधी है और मुझे कोट जाने के लिए मजबूर होना पड़ेगा हम परिवार की बेशकीमती चीज को नहीं बेख सकते नाशनल बास्केटबॉल एस्टोसेशन के दिगज खिलाडी कोब्री ब्राइच की लॉस एंसलेस्ट में हलिकॉप्टर प्राइच होने से मौत हो गई वो 41 वर्ष के तेव ब्राइच के निधन से खेल जगत में मायूसी च्छाई हुई है भार्टे क्रिकेट टीम के कप्तान विराज कोनी और उप कप्तान दोहित स्वर्मा ने कोब्री ब्राइच की मौत पर दुख जताया है कोब्री बार्यंच और बेजी के निधन पर बॉल्बूर स्टास भी सदमे में है करन जोहर ने कोब्री बार्यंच के निधन पर शोक जताया है और ट्विच करके उन्हें शद्धाच लीपी दी कंगनर नोच स्टार्डर पंगा ने इस विकेट अच्छी कमाई की है फिल्म ने रविवार 26 जनवरी को 6.66 करोड की कमाई की है इससे पहले शवनिवार को 5.61 करोड का कारूबार किया था फिल्म का कुल 3 दिन का कलेक्शन 14.91 करोड रहा है बॉलवस में पहले ही फिल्म से अपना सिक्का जमाने वाले आक्टर बॉबी देवल का आज जन्म दिन है 1969 को मुंबई में इनका जन्म हुआ था आज बॉबी अपना एक्यानवाद जन्म दिन सेलिब्रेट कर रहे है आमिर्खान स्टार लाल सिंग चड़ा इस कृस्मस सोलो रूलीस के लिए तयार है आमिर ने शोशल मीजा पर एक ट्विट के जरिये इस बात की पूस्टि की है इस बिट में उन्होंने आक्टर अक्षे कुमार और डारेक्टर प्रोडूसर साजित मार्जेवाला को अपील कर अपनी फिल्म की डेट आगे बढ़ाने का धन्यवाद भी दिया है